शेयर कीजिएगा सभी भाई जरा, समय एक पचास हो चुका है, थोड़ा लेट हो गया एक्चुअली। आप जान रहे हैं पुलिस किस तरह का चेकिंग लगाई हुई है, तो घर पहुंचने में थोड़ा समय लग गया। एक बार जितना जल्दी हो सके शेयर करते जाइएगा। आदित्य मान्या, चंद चंदू चौधरी जी लोग जुड़े हुए हैं, यश बघेल हैं, राज सिंह। राज जरा शेयर कीजिए इसको, अभी आपके ही एरिया से आ रहे हैं, तो इसको शेयर करते जाइएगा जरा तेजी से। मनीष शर्मा, जय श्री राम। सभी भाई को, अरुण अरुण भैया जय श्री राम, हर हर महादेव जय श्री राम सभी भाई को। श्याम पंडित जी, लाल पाठक, एक एक बार शेयर कर दीजिए ताकि बा, बात बिहार के जो जनरल मासेज है वहां तक पहुंचाया जा सके। और जो भी भाई दूसरे स्टेट में भी, दूसरे राज्य में भी बिहार से हैं, उन लोगों से भी अनुरोध है कि एक बार शेयर जरूर कीजिएगा। आवाज आ रही है कि नहीं उसका एक बार आप आ, कमेंट में जवाब दे दें ताकि उसके बाद हम शेयर शुरू करें जो टॉपिक आप लोग ऊपर देख रहे हैं। आवाज आ रही है? राजबाबू ठाकुर हेलो। अगर आवाज आ रही है तो ज्यादा देर आप लोगों का नहीं लेंगे, जो बात है उसको रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। अभी कुछ देर पहले एनएमसीएच से आ रहे हैं, एनएमसीएच गए हुए थे किसी कारण से। एक भाई हैं जिनको कुछ तकलीफ आ रही थी, तो आ, क्योंकि आप जान रहे हैं लॉकआउट है, चिकित्सक हर तरह से अवेलेबल नहीं है और लोगों को भी ना गाड़ियां उपलब्ध हो पा रही हैं, ना पुलिस बाहर निकलने दे रही है, तो खासी परेशानी तो आ रही है। इमरजेंसी है, आपातकाल है, तो आ, कुछ कॉम्प्रोमाइज आपको भी हमको भी करना होगा। तो उसकी वजह से अब आज पैनिक का सिचुएशन इस तरह का है कि थोड़ा सा भी अगर आपको किसी तरह का की दिक्कत आ रही है सांस लेने में या बुखार भी हो रहा है, तो लोगों को के मन में एक इस तरह का डर बैठ गया है कि लोग उसको कोरोना से रिलेट करके देख रहे हैं। तो इसी रिलेटेड मैटर में अभी एक हम एनएमसीएच गए हुए थे, बगल में Nalanda medical college and hospital है पटना सिटी में, तो अभी वहीं से आ रहे हैं। वहां जाने के बाद जो दृश्य देखने को मिला है, जो वहां के डॉक्टरों चिकित्सकों से बात करने के बाद वहां एक अनुभव हुआ, वो बहुत ही दर्दनाक है। बिहार के जितने भाई हैं उनसे एक बात पूछना चाहेंगे, अगर कोई बिहार का जितना भाई है यहां जुड़ा हुआ, आप लोग बताइएगा कि परसों आप लोगों ने देखा होगा कि हर सांसद, जितने भी सांसद हैं हर क्षेत्र के, उन लोगों ने अपने अपने कोष से, अपने अपने कोटा से कुछ जो राशि है उसको बिहार सरकार को सौंपा है। बिहार सरकार को रामकृपाल यादव जी ने एक करोड़ रुपए की, की राशि सौंपी है राहत कोष में अपने क्षेत्र में ज़रूरी सामान पहुँचाने के लिए, मुहैया कराने के लिए, सैनिटाइज करने के लिए। वहाँ रविशंकर प्रसाद जी ने पटना साहिब में इसी चीज को किया है, कुछ हेल्पलाइन नंबर के लिए। इतना ही नहीं, सबसे बड़ी बात है कि अभी ये चंदन, नवादा के चंदन भाई हैं हमारे, सूरजभान सिंह के जो छोटे भाई हैं, हमारे बगलगीर हैं, उन्होंने भी पचासी लाख रुपए डोनेट किया है अपने क्षेत्र, संसदीय क्षेत्र में। आप बताएँ पटना के वासी जो भी पटना में है या नौबतपुर में है, हर अपने अपने जो संसदीय क्षेत्र में जो भी लोग हैं, बेटा में है, कि कितना पुख्ता इंतजामात हो रहा है आपके मोहल्ले में? क्या सैनिटाइजेशन की प्रॉपर व्यवस्था की गई है सरकार द्वारा? क्या जो आपके अगल बगल जो भी नगर निगम का क्षेत्र आता है, ब्लॉक में है, क्या सैनिटाइजर्स, मास्क बंटवाए जा रहे हैं घर घर में जाके? क्या हर जगह ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव किया जा रहा है? सैनिटाइजर्स खासकर आप लोगों तक पहुंचाए गए हैं, छिड़काव किया गया है? जितने बिहार के भाई हैं वो जरा कमेंट में बताते जाएँगे, अगर नहीं तो ये बताएँ कि कम से कम मास्क हर घर में बंटवाया गया है सरकार द्वारा? नहीं। अभी तक पटना में मैंने एक भी मोहल्ले में तीन दिन में नहीं देखा, जबकि हम लोग के पास पास है घूमने का, पटना का निरीक्षण करने का। दो दिन से सामान पहुँचा रहे हैं, जहाँ जहाँ से फोन आ रहा है, कहीं कुछ भाई फंसे हुए हैं मुसल्लहपुर हाट में, जिनके पास जो स्टूडेंट जो नहीं जा पाए घर, लॉकआउट अचानक से हो जाने के कारण, क्योंकि पहले 22 तारीख को मोदी जी ने लॉकआउट किया था, तो एक दिन का लॉकआउट समझ के लोग घर नहीं गए। दूसरे दिन बिहार के अड़तीस जिलों को बंद कर दिया गया और तीसरे दिन मोदी जी ने आकर 21 दिन का लॉकआउट घोषित कर दिया, जिसके बाद से कोई भी लड़का या कोई भी व्यक्ति एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट जाने में असमर्थ है, नहीं जा पा रहा है। तो जो स्टूडेंट्स यहाँ फंस गए थे, किसी के का गैस खत्म हो गया है, कहीं पानी, यहाँ तक कि पानी की सुविधाएँ बंद करा दी गई हैं। सुबह पाँच बजे उठकर पानी पहुंचाना पड़ रहा है लोगों को सात बजे तक, क्योंकि सात बजे के बाद लॉकआउट हो जाने के बाद गाड़ी सीज कर ली जा रही है। गाड़ियाँ सीज कर, एक तो मान रहे हैं कि पब्लिक की भी बहुत ज्यादा इसमें गलती है कि नहीं जरूरत है तो सिगरेट पीने के लिए, तंबाकू लेने के लिए आप मोटरसाइकिल लेकर निकल रहे हैं रोड पर, पुलिस आपके लिए ही लगाई गई है। थोड़ा रवैया हार्श है इसलिए क्योंकि आप समझ नहीं रहे हैं, आप उस बात को नहीं समझने की कोशिश कर रहे हैं।
कहीं ये लोग नहीं समझ रहा है कि हाँ इतना इमरजेंसी घोषित कर दिया गया है, थर्ड स्टेज में है corona, first stage second stage तक आपको कोई तरह का दिक्कत नहीं हुआ, सरकार ने भी उस तरह से एक्शन नहीं लिया। लेकिन आप अगर इस स्टेज में भी नहीं कोऑपरेट करेंगे, पुलिस वाले अकेले क्या करेंगे आपके लिए? अकेले आपको कहा गया है कि हाँ नजदीकी हर जगह किराना का दुकान खुला हुआ है, जाइए, जो भी सामान लेना है खरीदिए, चले आइए। लेकिन आपको जबरदस्ती, अब अगर पटना का भूतनाथ का आदमी है तो दलदली ही जाएगा, सिटी का आदमी है तो दलदली मारूफगंज ही जाएगा। ऐसा जबरदस्ती जरूरी तो नहीं है। आपातकाल में कुछ कॉम्प्रोमाइज आपको भी करना पड़ता है। आप लोग सब चाह रहे हैं कि आपातकाल में भी सारी सुविधाएं आप जैसे पहले हो रही थी वैसे ही चलें, तो फिर इमरजेंसी का मतलब क्या रहेगा? घर बैठा के पैसा मिलने वाला जो सपना आप लोग सोच कर रखे हैं, देख कर रखे हैं कि आपको घर बैठा दिया जाएगा, हर चीज सरकार मुहैया करा देगी, तो ये इमरजेंसी का मतलब नहीं होता है। अगर इमरजेंसी में थोड़ा कष्ट आप नहीं उठाइएगा तो किस बात की इमरजेंसी? आपातकाल का मतलब ही क्या रह जाएगा अगर नॉर्मल सिचुएशंस रहे तो? आपको समझना चाहिए, रोज लड़कों को देख रहे हैं, खासकर जो मां बाप हैं उनको तो सोचना चाहिए कि आप अपने बच्चों पर कंट्रोल कीजिए। अगर बच्चा घर से बाहर निकल रहा है तो साइकिल लेकर बच्चे घूम रहे हैं, इम्यून सिस्टम सबसे कमजोर उनका है, और सबसे कमजोर इम्यून सिस्टम को ही सबसे पहले इफेक्ट करता है कोरोना। कोरोना का सबसे पहला शिकार या तो बच्चे होते हैं या फिर 60 साल से ऊपर के बुजुर्ग होते हैं, जिनका इम्यून सिस्टम प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है या जिनकी उतनी डेवलप नहीं कर पाती है। आप बात नहीं समझ रहे हैं। बच्चों को घर से स्कूटी और मोटरसाइकिल लेके निकलने दे रहे हैं, साइकिल लेके निकल रहा है, सिगरेट के दुकान पर भरा हुआ है। जब शाम में निकले, दोपहर में निकले किसी काम को लेकर, किसी इमरजेंसी में, तो देख रहे हैं कि लोग बेवजह भीड़ झूठ लगा, भीड़, भीड़ लगाए हुए हैं, झुंड बना, बनाए हुए हैं। ऐसे आपातकालीन थोड़ी चलता है। आपका प्रधानमंत्री हाथ जोड़कर आपसे निवेदन कर रहा है, रोज लाइव आ रहा है, बिहार सरकार ने निवेदन किया है, आप लोग इसको मजाक बना के रखे हुए हैं। हर जगह सिचुएशन, हर जगह सामान अवेलेबल है, आप जाइए वहां से लीजिए। हर घर के मोहल्ले के बगल में ये मिल रहा है सामान, बहुत इजीली अवेलेबल कराया गया है, सब्सिडाइज्ड रेट पर है, एग्जैक्ट जो मूल्य है उस पर आपको किया जा रहा है। आपको यह भी सुविधा दी गई है कि अगर आपको ज्यादा मूल्य में कोई बेच रहा है तो लोकल थाना को इन्फॉर्म करें। थाना को तो आप इन्फॉर्म कर नहीं रहे हैं, लेकिन आपको दलदली जाना है, आपको मारूफगंज जाना है। दलदली में एक केस आया था परसों कि लगातार ये सौ रुपए का चीज दो सौ रुपए में रात में अचानक से बेचा जाने लगा, जब रात में प्रधानमंत्री ने कहा कि बारह बजे के बाद लॉकआउट शुरू हो जाएगा इक्कीस दिन का।
रात में लड़कों ने फ़ोन किया कि भैया इस तरह से हो रहा है, हमने उन्हें नंबर दिया, बोला कि आप संपर्क कीजिए लोकल थाने से, डीएम का नंबर दिया। और देखिए परसों वो लड़का उन पूरे दुकान वाले को एक को हिरासत में ले लिया गया और पूरे दुकान को रेड करके सील, सील कर दिया गया। आप थोड़ा एक्टिव तो होइए, आप जाके दलदली पे भीड़ लगा रहे हैं तब तो उसको मौका मिल रहा है। क्या एक जगह ज़्यादा लोग आ रहा है, इतना इमरजेंसी है, उसको उसको थोड़ी पता है कि आपके मोहल्ला में दुकान खुला है कि नहीं खुला है। उसको तो ये लगने लगा कि अब इकलौता हम ही हैं, हमारे ही पास लोग आने वाले हैं, तो अपना मन मौजा मन माना जो दाम है उसको लगा दे रहा है। जय श्री राम राजा जी। बात को समझिए और थोड़ा आपातकालीन स्थिति पर गंभीरता से विचार कीजिए। अभी एनएमसीएच में डॉक्टरों की हालत यह है, एक तो आइसोलेशन वार्ड का ठीक से रखरखाव नहीं किया गया, सरकार द्वारा फंड तो लिया जा रहा है। जब केंद्र ने तेरह हज़ार करोड़ रुपए दिए तो बिहार सरकार क्या कर रही है? आप पैसे लेने को तैयार नहीं है कि आप, आपके पास सफिशिएंट अमाउंट है, विशेष राज्य का दर्जा चाहिए आपको। आपका जो बजट में पैसा मिलता है उसमें से 600 करोड़, 500 करोड़, 700 करोड़ रुपए हर महीने हर साल आपका बच जाता है, आप उसको खर्च नहीं कर पा रहे हैं। सही समय पे आपको सही चीज अवेलेबल नहीं हो पा रही है। इसी तरीके आज से पाँच महीने पहले बाढ़ आया बिहार में, खासकर पटना पूरा डूब गया। सरकार राहत कोष में तेरह हज़ार करोड़ रुपए से ज्यादा फंडिंग आया बिहार राहत कोष के अंदर। क्या मिला लोगों को? अगर एनजीओ और निजी संस्थान नहीं होते तो बिहार का हर एक व्यक्ति भूखे मर जाता। एनडीआरएफ को आपने सुविधा दी, एनडीआरएफ के बोट तीन जगह से ज्यादा बाहर अंदर जाती नहीं थी। किसी गली में जहाँ असली जरूरत है लोगों को, जहाँ लोग फंसे हुए हैं, वहाँ जाने के लिए कोई तैयार नहीं हो रहा था। अगर समाजसेवी संस्थान नहीं होते उस समय भी, अगर नहीं होता कोई भी एनजीओ, तो पटना उस समय इस, इस इतने बड़े मुसीबत से नहीं उबर पाता। महामारी तो उसी समय फैल जाती अगर हम नहीं होते। कितने देर बिहार सरकार पर हम विश्वास करें? हर जगह से लोगों ने फंडिंग की थी बिहार सरकार को। दो दिन में 800 करोड़ रुपए हो गए थे। अगर बिहार सरकार हेलीकॉप्टर से सही जगह पर सामान अगर गिरा ही रही होती तो लोगों को उतरने का जरूरत नहीं पड़ता उस पानी में। यही चीज अभी फिर से दोहराया जा रहा है। आपको महावीर कैंसर संस्थान, महावीर मंदिर ट्रस्ट ने एक करोड़ रुपए दे दिए। हर सांसद ने अपने अपने तरफ से रुपए दिए हैं, पैसे दिए हैं। हर जितने भी उद्योगपति हैं उन लोगों ने अपने तरफ से पैसे दिए हैं। आप ना सैनिटाइजेशन करवा रहे हैं कहीं पे। आप डॉक्टर्स की हालत यह है कि वो लोग डर के काम कर रहे हैं, उनको प्रॉपर इक्विपमेंट्स, प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स नहीं मुहैया कराया गया है। आप जबरदस्ती चिकित्सकों पर बोझ डाल रहे हैं, आप जबरदस्ती उनको टॉर्चर कर रहे हैं कि आप इलाज कीजिए, आप उनको नहीं सुरक्षित कर सकते हैं। जब डॉक्टर्स को आप सही कपड़े मुहैया नहीं करवाएँगे, उनको मास्क नहीं देने के लिए आप कह रहे हैं, आपने आंगनबाड़ी को कह दिया कि आंगनबाड़ी को हम सबको एक तरफ लगा दिया जाएगा और आंगनबाड़ी को आपने मास्क तक नहीं प्रोवाइड किया है।
Corona से लड़ेंगे बिना मास्क के आंगनबाड़ी के लोग। ना उनको आपने ग्लव्स सही से मुहैया कराया, ना आपने किसी आंगनबाड़ी या किसी डॉक्टर्स को, चिकित्सक को आपने सही तरीके से मास्क अवेलेबल कराया है, सैनिटाइजेशन की व्यवस्था नहीं है हॉस्पिटल तक में, सफ़ाई कर्मचारी आ नहीं रहे हैं डर से, ना आप उनको उनका यूनिफॉर्म दे रहे हैं। आप देखिए कि फ्रांस, इटली, चाइना ने एस्ट्रोनॉट्स की तरह ड्रेस डिज़ाइन किया है, चार प्लास्टिक के ड्रेस ऊपर से पहनते हैं व्हाइट कलर के, और तब चश्मा उनका रहता है जो मरीन चश्मा जो होता है, जिसको मरीन ड्राइव में लोग यूज़ करते हैं, जो गोताखोर लोग यूज़ करते हैं उस तरह का। उसके बाद भी कोरोना हो जा रहा है कितने डॉक्टर्स को, और यहाँ मज़ाक बना के आप लोगों ने रख दिया है। आखिर पैसे कहाँ जा रहे हैं? आपको हेलीकॉप्टर, जैसे ही आपका खत्म हुआ बाढ़ का संकट, आपके पैसे बच गए जब आपके कोष में, राहत कोष में, बिहार सरकार के चीफ मिनिस्टर, बिहार सरकार के मुख्यमंत्री ने हेलीकॉप्टर खरीदना बहुत ज़रूरी समझा। चार हेलीकॉप्टर, पाँच हेलीकॉप्टर खरीदा गया उसके बाद, सिर्फ़ चुनाव भ्रमण के लिए। आपके चुनावी दौरों के लिए हेलीकॉप्टर मिल जा रहा है पब्लिक के पैसे से। पब्लिक अपना पैसा दे रही है, लोग अपना पैसा आप पर विश्वास करके दे रहे हैं कि आप उनको मदद कीजिएगा, और आपसे हो क्या रहा है? सारे पैसे रख लिए जाते हैं घर में, सारे पैसे सरकार अपने राहत कोष में रख लेती है और निजी संस्थान से एक्सपेक्ट करती है कि वो बिना पैसे के, बिना फंडिंग के अपने काम करते रहें। आरएसएस उतरी हुई है रोड पर, हर समाज से भी उतरता है। यहाँ तो अब तो कंडीशन ऐसा है कि मान लीजिए बाढ़ और इसमें तो लोग उतर भी गए, इसमें तो पुलिस उतरने भी नहीं दे रही है निजी संस्थान के लोगों को। आप खुद से कुछ मदद नहीं कर पा रहे हैं, लोग उतर रहे हैं तो उनको मना कर। अगर हमारे पास भी सेंट्रल, कितने पटना के एनजीओ को, कितने पटना के निजी संस्थानों को होम मिनिस्ट्री से परमिशन मिल जाएगा? सबके पास तो ये सुविधा उपलब्ध नहीं है। एक उपदेश राणा यूथ ब्रिगेड को मिल गया जिसकी वजह से हम काम कर पा रहे हैं। कोई भी एनजीओ नहीं उतर सकता है इस इस काल, इस इस दौरान, इस टाइम पीरियड में। परमिशन नहीं है किसी के पास। आप कुछ कर नहीं रहे, पुलिस क्या करेगी? अभी भी देखिए कि लोग जो भूखे हैं, लोग जो फंसे हुए हैं, लड़का रो रहा है, कोई यहाँ से घर तक जाने के लिए कोई गाड़ी अवेलेबल नहीं हो पा रही है। किसी का भाई यहाँ फंसा हुआ है, किसी की माँ यहाँ फंसी हुई है, कोई एक दिन के लिए बाहर गया था किसी काम से, आप कम से कम उनको अवेलेबल तो कराइए, कोई ऐसा नंबर तो दीजिए कि जिससे गाड़ी अवेलेबल हो, क्योंकि गाड़ियों को भी सीज कर लिया जा रहा है। सरकारी गाड़ी तो अवेलेबल कराइए कम से कम कि जो लोग यहाँ से अपने घर जाना चाहें उनको भेजा जा सके। डॉक्टर्स डर डर के जी रहे हैं, क्या इलाज करेंगे ये डॉक्टर? खुद संक्रमित हो जाएँगे तो किसी संक्रमित मरीज़ का इलाज कहाँ से होगा? एनएमसीएच के डॉक्टर्स डरे हुए हैं, उन उन लोग हम लोग से अपील कर रहे हैं, सरकार से अपील करनी चाहिए थी ना उनको। सरकार सुनने को तैयार नहीं है।
आज जिस तरह से डॉक्टरों ने हाथ पकड़ के कहा है कि अगर अमृतांशु जी नहीं कुछ कीजिएगा, नहीं अगर उनका कान खोलिएगा तो हम लोग मारे जाएँगे। और ये बात सिर्फ़ एनएमसीएच तक, एम्स तो बड़े बड़े संस्थान है, मान लीजिए कि केंद्र सरकार का संस्थान है तो केंद्र सरकार अपने हिसाब से काम वहाँ कर रही है, लेकिन जो सरकारी, जो राज्य सरकार के अंदर जो अस्पताल आते हैं, क्या उनमें राज्य सरकार का कोई भूमिका नहीं है? उनके डॉक्टर्स की सुरक्षा मायने नहीं रखती? आप बात नहीं समझ रहे। अगर इस चीज को पहुंचाइए जितनी दूर तक हो सके, कोशिश कीजिए चीफ मिनिस्टर तक या जो भी यहां के हेल्थ मिनिस्टर हैं वहां तक बात पहुंचाने की। कम से कम मंगल पांडे जी को इतना करना चाहिए था, अश्विनी चौबे जी आप बात करते कि यहां के डॉक्टर्स को अगर नहीं आप सुरक्षा मुहैया कराइएगा, आप प्रॉपर इनको नहीं दीजिएगा सैनिटाइजेशन से लेकर के मास्क और इनके जो भी जो भी इक्विपमेंट्स हैं, जो भी प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हैं, चाइना और इटली जैसा देश, फ्रांस और अमेरिका जैसा देश जहां पे इतना ज्यादा प्रोटेक्शन है, दिन रात सैनिटाइजेशन हो रहा है, हर एक मोहल्ले हर गली में बड़े बड़े ट्रक से सैनिटाइजेशन किया जा रहा है, लोगों को इक्विपमेंट्स दिए गए हैं, लॉन्चर मशीन्स दिए गए हैं जो सैनिटाइजेशन और इसके फॉगिंग के लिए काम कर रहा है, उन लोगों से कंट्रोल नहीं हो रहा। आप बिहार और भारत जो कि कहीं पर नहीं है, 112वें नंबर पर आता है स्वास्थ्य विभाग में इसका रैंक, और वहां आप इतना मजाकिया लहजे में ले रहे हैं। आप डॉक्टर्स को क्योंकि इमरजेंसी घोषित कर दिया गया तो डॉक्टर्स पे फोर्स बना रहे हैं। कौन सा डॉक्टर डर से काम करेगा? रिजाइन करवाना चाह रहे हैं आप। यहां डॉक्टर्स डर के जी रहे हैं सर। हर मोहल्ले में आपको विदेश विदेश से आया सीए का विरोध पर विदेश से मुसलमान हर मस्जिद में आपको मिल जा रहे हैं, जहां नहीं होना चाहिए। और दलील देखिए कि जमात में आए हुए धर्म, अभी धर्म प्रचार हो रहा है। धर्म आप बचिएगा तब तो धर्म बचेगा। जबरदस्ती जमात बना बना के नमाज पढ़ा जा रहा है, तीन जगह से मना करवाया गया है, और उसके बाद पुलिस लाठी चार्ज करेगी नहीं करेगी तब भी दिक्कत है। आप लोग की अपने राइट्स का गलत फायदा उठाना शुरू कर देते हैं। पहली मांग है जितने भी भाई है कम से कम ट्वीट कीजिए हेल्थ मिनिस्टर को, नहीं होता है प्राइम मिनिस्टर को कीजिए अगर बिहार सरकार नहीं सुनती है तो, कि कम से कम हमारे डॉक्टर्स को तो मुहैया कराइए प्रोटेक्शन। अगर वही प्रोटेक्टेड नहीं रहेंगे तो दूसरे संक्रमित मरीजों का इलाज कहां से होगा? एनएमसीएच पीएमसीएच में डर का माहौल है डॉक्टरों के अंदर। कोई डॉक्टर, आधा से ज्यादा डॉक्टर नहीं आ रहा है हॉस्पिटल में डर से। आइसोलेशन वार्ड देखिए जाके क्या स्थिति है। आइसोलेटेड मरीजों का तो कम से कम ख्याल रखना आपकी जिम्मेदारी है। उनको तो सही चीज से सही सही चीज मुहैया करवाइए, जो सही दवा है, सही खाना है, वो तो मुहैया करवाइए कम से कम। सब काम आप चाहते हैं कि लोग अपने आप कर लें, पैसे बच जाएं आपके। आप बताइए, आपके पास 100 करोड़ रुपए से ज्यादा आपके पास फंडिंग आ गई और 10 करोड़ भर भी काम नहीं हुआ है। किसी भी जिले में आप पूछिए किसी आदमी से, किसी मोहल्ले में पूछिए कि कहीं सैनिटाइजेशन हुआ है सुबह से।
सिर्फ सफाई कर्मचारियों को आपने लगा दिया है काम पे झाड़ू लगाने के लिए, वो झुंड में अगर काम करेंगे उनको नहीं होगा। आप उनको भी प्रोटेक्टिव मेजर सप्लाई नहीं कर रहे हैं। औरतें साड़ी पहन के, ब्लाउज पहन के रोड पे झाड़ू लगा रही हैं सिर्फ मास्क लगाकर, क्या उनको नहीं जाएगा? इतना आसान नहीं है सर। आप लोग जितना आसानी से इसको deal Kar रहे हैं, ये महामारी है, कितने देशों में इमरजेंसी लागू हो गया है, अच्छे अच्छे देश इससे हाथ खड़ा कर दिया है, अच्छा अच्छा दे, दे, अच्छे अच्छे देशों ने हाथ खड़ा कर दिया है इसे लड़ने के लिए। डॉक्टर्स नहीं सफिशिएंट हो पा रहे हैं, एफिशिएंट हो पा रहे हैं लड़ने के लिए। और बिहार में इतना मजाक बनाकर रखा हुआ है, योगी जी कम से कम कर रहे हैं। महाराष्ट्र में तीस हजार लोगों को आइसोलेटेड किया गया है, कम से कम लोग कर तो रहा है काम। फंडिंग चाहिए, फंडिंग चाहिए, फंडिंग तो आपको मिल जाती है और उसके बाद काम एक जगह नहीं होता। किसी मोहल्ले में बताइए, एक जगह नगर निगम के लोगों को आप बुला के हम खड़ा करके कल वीडियो बना के पूछ देंगे कि उन लोगों को मिला है एक भी सैनिटाइजर या स्प्रे करने के लिए भी कुछ। नगर निगम के लोग कह रहे हैं कि सर हमको ऊपर से मिलेगा तब तो हम कुछ करेंगे। रिस्क लेके काम कर रहे हैं वो लोग, कम से कम उनकी सुरक्षा को देखिए। मान लीजिए आप और हम घर में हैं, चीफ मिनिस्टर साहब घर में है, स्पेशल प्रोटेक्शन में है, लेकिन एक बात ध्यान रखिए, कोई नहीं बचेगा। व्हाइट हाउस में अमेरिका के उपराष्ट्रपति तक को अगर नहीं बख्शा Corona ने, तो आप और हम कोई लेवल पर नहीं आते हैं उनके। हर भाई जितने भी आप लोग देखें, कम से कम उन डॉक्टरों के लिए कुछ कीजिए। अगर आपके पास मास्क अवेलेबल है, अगर पुलिस मना करती है, बात कराइए उनको। हमने एक हेल्पलाइन नंबर डाला था आज से चार दिन पहले कि मुसल्लेपुर हाट, उसके अगल बगल के जितने भी बच्चे हैं जो भी फंस चुके हैं, जिनके पास सिलेंडर उपलब्ध नहीं है, पानी नहीं है, राशन नहीं है, वो उस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। तो कांटेक्ट कहां से हो रहा है? अरवल से, भभुआ से, मोहनिया से, कि Corona का जांच करा दीजिए। हम यहां के लिए हेल्पलाइन नंबर जा, जारी किए, वो लोग भी टॉर्चर हो रहा है वैसे। एक भी जिस कारण से नंबर जारी किया गया है हेल्पलाइन का, आप उसके लिए कॉल नहीं कर रहे हैं। वो लोग हमको फोन करके कह रहा है कि भैया एक भी लड़का यहां का कॉल नहीं कर रहा है जिसको जरूरत है, एक भी व्यक्ति यहां का कॉल नहीं कर रहा है जिसको जरूरत है, राशन पानी रहने के लिए कोई नहीं कॉल कर रहा है। अरवल से और जहानाबाद से और आपको मसौढ़ी से, भभुआ से कॉल आ रहा है कि Corona का जांच करा दीजिए। आप अपने संसदीय क्षेत्र के सांसद से बात कीजिए। उन्होंने अपने अपने कोष से अगर पैसे दिए हैं करोड़ों में, तो उनको हक है यह पता करने का कि कितना काम हुआ है उनके पैसे का। आपको हक है जानकारी लेने का, आपने वोट दिया है उन्हें। सरकार मजाक बना के रखी हुई है। अभी कुछ दिन पहले पीरो से फोन आया था, दो दिन पहले, कि एक ही मोहल्ले में हो रहा है, एक ही जगह पे, एक ही दुकान, एक ही घर पे। आप वीआईपी हैं तो सिर्फ अपने घर पे करवा लीजिएगा सैनिटाइजेशन।
और जो गरीब है, जो नहीं अफोर्ड कर सकता है सैनिटाइजर भी, उसको आप छोड़ दे रहे हैं मरने के लिए। बात समझिए, और जितना जल्दी हो सकता है, आप पहले आप भाइयों से निवेदन है कि किसी भी हालत में घर से बाहर मत निकलिए, जबरदस्ती करके मत निकलिए। और अपने निकलना भी है तो हर मोहल्ले में एक राशन का दुकान होता है, आप वहां जाइए, जरूरत की सामान खरीदिए। एक दो महीने बस कष्ट है आपको, एक ही महीने दो दो सौ रुपए, एक सौ रुपए ज्यादा लगेगा ना, अगर लगेगा भी होलसेल रेट से ज्यादा, तो आप दो सौ रुपए बचाने के लिए अपने आप को, अपने पूरे परिवार की जिंदगी खतरे में डालने को तैयार हैं। आप डंडे खाने को तैयार हैं, मार खाने को तैयार हैं, लेकिन फिर भी वही काम करेंगे, जबकि हर मोहल्ले में एक राशन की दुकान को खुला छोड़ दिया गया है। आपके पास अगर पास नहीं है, नहीं है राइट्स, आप कुछ नहीं कर रहे हैं, तो सिर्फ मटर गश्ती करने के लिए बाहर मत निकलिए, क्योंकि अब तो गाड़ियां भी सीज हो रही हैं पटना में। सख्त आदेश है कि अगर मोटरसाइकिल या कार से बिना किसी काम के आप निकले तो आपको आपका गाड़ी सीज कर लिया जाएगा। बात को समझिए, देश को बचाइए, समर्थन कीजिए अपने प्रधानमंत्री का, नहीं तो इन जाहिलों की तरह अगर जबरदस्ती नमाज पढ़ने से अगर आपको लग रहा है कि पांच टाइम नमाज पढ़ने वाले को Corona नहीं हो रहा है, तो हज से जितने आदमी आ रहे हैं उन सबको अल्लाह नमाज दे रहा है Corona से। यहां पांच टाइम नमाज से Corona नहीं हो रहा था। हज से आने वाले 78% जो यात्री हैं उन सभी को Corona हो चुका है और लगातार उन पर डायग्नोज हो रहा है। तो ये जाहिलियत में मत रहिए, सबसे ज्यादा Corona के मरीज आप ही लोग हैं। झुंड बना बना के, कल फुलवाड़ी में झुंड बना के नमाज पढ़ा जा रहा था, वहां और भी कौम के लोग रहते हैं। आठ आदमी डिटेक्ट हुआ है उस नमाज नमाज जहां पढ़ा जा रहा है वहां से Corona Corona का मरीज है। क्या आपको लगता है कि सारे लोग बच गए होंगे? हर चीज को जाहिलियत की तरह जमात बुला बुला के फुलवाड़ी में मस्जिद में रख रहे हैं, यहां आपको सब्जी बाग में मस्जिद में रख रहे हैं, कुर्जी में मस्जिद में रख रहे हैं, और वो लोग खुद चाइना से और इटली से आया हुआ है, वो आपको क्या बताएगा? जानबूझकर सरकार के साथ, जिंदगी के साथ खिलवाड़ मत कीजिए, जितना हो सके सहयोग कीजिए। और आपातकाल का मतलब समझिए, इलिटरेसी के कारण आप लोग आपातकालीन आपातकाल को भी मजाक में लिया। आपको हर फंडामेंटल राइट अपना पता है कि फंडामेंटल राइट क्या है और ड्यूटीज आपको नहीं पता। फंडामेंटल ड्यूटीज आपको याद रखनी होगी और याद रहेगा तभी फंडामेंटल राइट्स का अधिकार आपको मिलता है। सिर्फ चाहिए कोई चीज तो इन जाहिलों की तरह आपको अपना हक याद रहता है, और जब देना देना का, का बारी होता है सरकार को, देश को, तो अपना सारा हक भूल जाते हैं, अपनी सारी जिम्मेवारियां भूल जाते हैं।
संविधान की रखवाली करना है, संविधान की रक्षा कर, संविधान का एक नियम नहीं मान रहे हैं, शहीद स्मारक तोड़ रहे हैं, है संविधान में रासुका लगता है उस पर, मजाक बनाकर रखे हुए और साथ में दो चार लोग ऐसे समर्थन कर देते हैं आपको। संविधान का धज्जी उड़ा के रख दिया और संविधान बचाने चले हो। इमरजेंसी का नियम नहीं पालन कर रहा है और संविधान बचा रहे हैं तिरंगा हाथ में लेने से। होम मिनिस्टर को टैग कीजिए, होम मिनिस्टर तक ट्वीट कीजिए और उनसे डॉक्टरों के लिए मदद मांगिए। पहले डॉक्टर नहीं रहेंगे तो आप और हम सुरक्षित नहीं रहेंगे। रोज चार पांच मरीज डिटेक्ट हो रहा है। बिहार में तीस का संख्या पहुंच गया कोरोना पॉजिटिव का, पटना में पहुंच गया नौ का संख्या, चार डेथ हो गई अभी तक। इतना आसान नहीं है, इतना आसानी, इतना इजीली, इतना लाइटली मत लीजिए इसको। अगर डॉक्टर सुरक्षित नहीं रहेंगे तो ये जो पैसे बिहार सरकार चाह रही है कि फिर चुनाव आने वाला है नवंबर में, उसमें यूज कर जाएंगे हम, तो ये नहीं होने दीजिए। नहीं तो आप ही नहीं रहिएगा तो वोट कौन देगा उनको। और चमचागिरी तो एकदम ही बंद कर दीजिए, कम से कम इधर पंद्रह तारीख तक आप रहेंगे तब देश रहेगा और तभी कोई इलेक्शन और डेमोक्रेसी रहेगी। अंतिम बार अनुरोध है, सहयोग करें और उनसे अपना जो भी हिसाब हो मांगने की कोशिश करें कि आपके मोहल्ले में क्यों नहीं हुआ है। आप अगर चाहें तो हम मेयर का नंबर दे देते हैं, सीता साहू का, उनके बेटा शिशिर भाई का नंबर दे दे रहे हैं। आप उनसे क्वेश्चन कीजिए, पूछिए आपके मोहल्ले में कहां कहां तक हुआ है या सरकार उनको क्या फैसिलिटी दे रही है। अपने पैसे से तो नहीं करेंगे अपने घर जमीन बेचकर। आप सरकार से क्वेश्चन कीजिए कि अभी तक क्यों मुहैया नहीं हुआ है, डॉक्टर्स को क्यों नहीं यूनिफॉर्म दिया जा रहा है, उनको प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स क्यों नहीं मुहैया कराए जा रहे हैं। पीएमसीएच जैसे और एनएमसीएच जैसे अगर हॉस्पिटल्स में इस तरह का लापरवाही किया जाएगा तो मरीज किसके भरोसे रहेगा? सब एम्स में भर्ती हो जाए, एक ही एक ही हॉस्पिटल में पूरा बिहार भर्ती हो जाएगा। लॉकआउट को समझिए, गंभीरता को समझिए, इमरजेंसी को समझिए और सरकार को बाध्य कीजिए, क्योंकि डॉक्टर्स भी आपकी जिम्मेवारी है, आपके बीच से ही डॉक्टर्स आते हैं और अगर उनका सुरक्षा आप नहीं कीजिएगा तो आप उनके भरोसे नहीं बैठ सकते हैं। उनके लिए आवाज उठाइए और जितने न्यूज चैनल्स हैं, जो भी भाई न्यूज से जुड़े हुए हैं यहां, वो एक बार इस मुद्दे को उठाइए कि डॉक्टर्स प्रोटेक्टिव नहीं है। अधिकतर डॉक्टर्स को नहीं मिला है इक्विपमेंट्स, ना उनको मास्क प्रोवाइड किया गया है ठीक से, ना उनको यूनिफॉर्म प्रोवाइड किया जा रहा है, ना सही एप्रन प्रोवाइड किया गया है उनको, ताकि वो कोरोना से कोरोना से संक्रमित मरीजों के साथ अगर उनको उठना बैठना है उनका, तो वो खुद को नहीं बचाएंगे, उनको क्या बचाएंगे। चलते हैं, इस बात को गंभीरता को समझिए और आगे बढ़ाइए। वंदे मातरम।